इन तरीकों से और इन ट्रिक्स की मदद से आप अपने बेलपत्र के पौधे को सूखने से बचा सकते हैं। बरसातों में बेलपत्र का पौधा बहुत ही हरा भरा रहता है और पत्तियाँ बहुत ही लश ग्रीन निकल कर के आती हैं, लेकिन जैसे ही बरसात ख़त्म हो जाता है आपके बेलपत्र का पौधा सूखने लगता है। खासकर बेलपत्र यदि आपने Gamle में लगा रखा है, बालकनी में लगा रखा है, तो बेलपत्र की सारी पत्तियाँ झड़ जाती हैं और सिर्फ सूखी डंडी रह जाती है। लेकिन बेलपत्र एक बार अपनी पत्तियों को गिराने के बाद दोबारा फिर स्प्रिंग सीज़न में यानी जनवरी के बाद फिर से अपनी पत्तियां निकालता है। इसलिए उस पौधे को बेकार समझकर आप ना फेंकें। उन पौ, उस पौधे को ज़िंदा रखने के लिए कौन सा ट्रिक्स अपनाना है ये जानना ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़ ये है कि बेलपत्र के Gamle में आप अच्छे से गुड़ाई कर दें और उसे धूप में ही रहने दें। बेलपत्र को पूरे दिन के सनलाइट की ज़रूरत पड़ती है। वाटरिंग आप डेली करेंगे। कई बार अंडर वाटर की वजह से भी हमारे पौधे की पत्तियां सूखने लगती हैं या पत्तियां मुरझाई हुई सी नज़र आती हैं, तो आप डेली वाटरिंग करेंगे। उसके बाद आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि अभी आपको रिपोर्ट नहीं करना है। यदि बेलपत्र का पौधा भर गया है बिल्कुल, या फिर जड़ें भर गई हैं या ऐसी कोई भी प्रॉब्लम है, तो ऊपर से मिट्टी को आप गुड़ाई करके हटा दीजिए और न्यू सॉइल को भर दीजिए। लेकिन बेलपत्र को अभी आप रिपोर्ट ना करें, अदरवाइज़ उसे बचाना मुश्किल हो जाएगा। यदि आपके यहाँ अभी बारिश हो रही है तो बेलपत्र को आप बारिश में ही बाहर रहने दीजिए। बेलपत्र यदि सूख रहा है तो दो चीज़ें चाहिए आपको, एक वर्मी कंपोस्ट और एक एप्सम सॉल्ट। इन दोनों चीज़ों के इस्तेमाल से आप अपने बेलपत्र को बचा सकते हैं। बेलपत्र की पौधे की जो मिट्टी है उसको पहले आप गुड़ाई कर दीजिए। गुड़ाई करने के बाद दो चम्मच आप वर्मी कंपोस्ट डालेंगे और एक चम्मच एप्सम सॉल्ट। पंद्रह दिनों के बाद आप इसे फिर से रिपीट करेंगे। चम्मच बहुत बड़ा नहीं लेना है, छोटे चम्मच से ही डालना है। पौधा यदि 10 से 12 इंच के Gamle में लगा हुआ है तो दो चम्मच वर्मी कंपोस्ट और एक चम्मच एप्सम सॉल्ट एनफ होगा। यदि पौधा ज़मीन में लगा हुआ है तो फिर आप जड़ों को दो तीन इंच छोड़कर चारों तरफ से गुड़ाई कर लीजिए। और गुड़ाई करने के बाद, गुड़ाई यानी जैसे जो मैं करके आपको दिखा रही हूँ, थोड़ी सी ऊपर से मिट्टी की टाइलिंग करनी होती है, मिट्टी ऊपर से हटाना होता है। उसके बाद आप वर्मी कंपोस्ट और एप्सम सॉल्ट को मिट्टी में दबा दीजिए और ऊपर से न्यू मिट्टी को भर दीजिए। आप देखेंगे कि आपका पौधा बहुत जल्दी स्वस्थ होने लगा है। एप्सम सॉल्ट से न्यू लीव्स को लेने में आसानी होती है और क्लोरोफिल की क्रिया भी तेज होती है। वर्मी कंपोस्ट में नाइट्रोजन की मात्रा बहुत ही अच्छी होती है, इसलिए वर्मी कंपोस्ट आपके पौधे को सूखने से बचाता है। इन दोनों के इस्तेमाल से आप अपने पौधे को सूखने से बचा सकते हैं। यदि आपके पास सरसों की खली है, मस्टर्ड केक, तो सरसों की खली को आप रात भर पानी में भिगो दीजिए। ये मान लीजिए दो चम्मच सरसों की खली लिया तो एक लीटर पानी ले सकते हैं, पानी कम या ज़्यादा हो सकता है।
एक चम्मच सरसों की खली 10 इंच के कंटेनर के लिए अप्रोप्रिएट रहेगी, तो उस हिसाब से आप अंदाज़ लगा लीजिए कि आपका गमला कितना बड़ा है या फिर जो सरसों की खली है वो कितनी लेनी है, आप उस हिसाब से मात्रा को बढ़ा घटा सकते हैं। इसका इस्तेमाल आपको पंद्रह दिनों में एक बार करना है। आप मात्रा देख लीजिए कितनी मात्रा लेनी है, बस इससे ज़्यादा नहीं लेना है। पंद्रह दिनों में एक बार आप चाहें तो ड्राई फॉर्म में भी Gamle में डाल सकते हैं। इससे पौधा बहुत ही जल्दी स्वस्थ हो जाता है और ये एनपीके का एक बहुत ही अच्छा स्रोत होता है जिससे किसी भी पौधे को आप बचा सकते हैं। सरसों की खली के साथ वर्मी कंपोस्ट का कॉम्बिनेशन करके भी दे सकते हैं, यानी कि सरसों की खली दे दिया, उसके साथ एक चम्मच वर्मी कंपोस्ट दे दिया और ऊपर से वाटरिंग कर दिया। पौधे को पूरे दिन के धूप में रखिए और ये खाद सुबह शाम किसी भी टाइम पर आप दे सकते हैं। अभी आपको अपने पौधे में प्रूनिंग या ट्रिमिंग नहीं करनी चाहिए। जो पत्तियाँ ख़राब हो रही हैं, आपको लग रहा है लश ग्रीन पत्तियाँ नहीं हैं, पत्तियों में काले कीड़े या छेद दिखाई पड़ रहे हैं, तो आप एक चम्मच साफ फंजीसाइड या किसी भी फंजीसाइड को लेकर के पानी में डालकर स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे बॉटल यदि आपके पास है तो स्प्रे कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप उन पत्तियों को हाथ से भी धो सकते हैं। इससे आप देखेंगे कि आपका पौधा बहुत ही जल्दी स्वस्थ हो गया है। बेलपत्र के पौधे को सिर्फ इसी समय में संभालने में थोड़ी दिक्कत होती है और स्प्रिंग के पहले, अदरवाइज़ सालों भर ये पौधा आपके यहाँ बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। मुझे उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, बहुत जल्द मैं आंसर करूँगी। धन्यवाद।